स्लाव मलेकूं स्टुरेट्स आयम यूर इस्ट्रक्टर हुए दैमाद में ने कहरें सिंगे प्रिवेस लेक्शन में हमने चैप नुमर फाइब के बेसी को डिसकुस किया था आज हम इसकी एक्सरसाइस पुरसे रैडिवार कॉंसेप्ट जो डिसकुस करेंगे वीडियो देख जी एक्सरसाइस 5.1 इसमें हमने यूनियन और इंटरसेक्शन जाओं फाइंड आउट करने अब इसमें लेखने हमारे पास सबसे पहले यूनियन के यूनियन अफ्टू सेट्स यूनियन अफ्टू सेट्स अब इसमें डेफिनिशन के है असएट देट कॉंसिस्ट अफ्टू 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 called union of two sets इसे हम union of two sets है इसको denote हम किस तरह करेंगे इस देनोटेट बाइ A union B इस तरह हमें से डेनोट करेंगे अब इसकी example देखे एक set A है हमारे पस 123 और एक set B है 345 इसका हमने union find करना है तो के union B equal हो जाएगा हमारे पस A के element 123 इसका union क्या बनेगा 123 दोनों में common है 3 आजएगा उसके बाद इधर से 4 और 5 आजएगा जो दोनों में element हो वह सारी लिखने है जो दोनों में common होंगे इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास देफिनेशन है वह है इंटरसेक्शन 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 में क्या होगा यह कैसा सेट है जो दो सेट के तुमां common element के उपर कॉंसिस्ट करेगा वह इंटरसेक्शन हो जाएगा सेम इस इस तरह डेफिनेशन हैंगे असेट देट कॉंसिस्ट और और अल एलिमेंट अल कॉम्मन एलिमेंट और सेट A & B A और B के जो common element के उपर कॉंसिस्ट करेंगा इस दिनोटेट बाइ A intersection B सेट यही A & B के आलिमेंट नहीं तो A intersection B हमारे पस क्या बनेगा जिस्ट जो common element है इन दोनों में यह common element हो हमारे पस 3 है तो यह 3 इसका यह intersection आपके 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 अभी सेट आलिमेंट हमारे पास exercise 5.1 exercise 5.1 इसका क्वेस्टिन नमबर वान जी क्वेस्टिन वान है हमारे पास इसमें एक्स की एलिमेंट है हमारे पास एक्स एक्कॉल हो जाएगा 1479 और इसके बाद Y की एलिमेंट है 245 में 86 कि फैट हमें अजा है यै रिजा है네ंट पार्ट वन है मरे पास एक्सीन आधियर एक्सिdesu ऐन हम नेधिश है अब सैंब है अब एक्सीन वान वाल थी का अबहा है यहस्पमकी बदीक है आड़ vitesse cinco अच्दा का सुआ इक्स डाटा सेवन कि युनियन में तुमाम अले ना। हमारे पासुआ को उसके बादु ओं में तुमारे इचिंसले जाते ना। मोन यह हमारे पास एंग्स निखाती है। येस्त हमने X unit Yांक हाँ पार्डव ए पार्डव ए X intersection Y X intersection Y ए X के element है 1479 intersection Y के element 245 & 9 अब इनका intersection रेंगा ये क्या बनेगा intersection में common element, दोनों में 4 common और उसके बाद 9 पहुंआ है यह इसका आंसरा है उसके बाद पार्ट नमर 3 है हमारे पास पार्ट 3 है यूनियन एक्स यूनियन एक्स हमने फाइंड करने है अब इसमें य के अलिमेंट क्यों होंगे इसके य हमारे पास 2459 एच्स के अलिमेंट 1479 दोनहें तुमामें अलिमेंट आईग इसके पार्ट नमर 4 और आजेगा फाइव आजेगा इधर से वन आजेगा और नाइन आजेगा दोनों में तुमाम एलिमेंट आजीगे इसके पार नूमबर फॉर पार्ट फॉर में हमने हमें फाइंड करने तो य इंटरसेक्शन एक्स अब वाइक एलिमेंट हमारे पस अब दोनों के कॉमन एलिमेंट लेंगे कॉमन एलिमेंट में हमारे पस फॉर आजेगा और नाइन यह इसका हमारे पस अरस्ता है यह था हमारे पस फुर नूमबर वन उमीड है समझ है इसमें कुई मसला नहीं है इसको करें सम्झेट कुई शोब नाव मेंसे डिसकस करें स्वेट्यू को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें माल शुरन ने थे इसमेट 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 इँ शाला मेरते नेग्स्टेश में लाफ्यास